Hello everyone, welcome to Vats Education. Today we will discuss on Lenz law. देखो, हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में faraday's Laws के बारे में अंडरस्टैंड किया था। अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ, अगर किसी कॉइल के साथ मैग्नेटिक फ्लक्स जो लिंक कर रहा है उसकी वैल्यू अगर चेंज होती है, जैसे मान लो ये कॉइल है, इसके साथ जो भी मैग्नेटिक फ्लक्स जो है लिंक कर रहा है, अगर उसकी वैल्यू चेंज होती है तो उस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाती है और उसकी वजह से उसमें induced current प्रोड्यूस होता है कॉइल में। यह हमने अंडरस्टैंड किया था faraday's Laws में। अब देखो, जो भी ये induced current इसमें होता है कॉइल में, उसकी डायरेक्शन हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? उसकी डायरेक्शन हम फाइंड आउट करते हैं with the help of Lenz law, induced current की। And according to Lenz law, जो भी करंट इंड्यूस्ड होता है उस कॉइल में, वो इस तरह से होता है कि जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हुआ है उस कॉइल में, वो उसे क्या करता है, अपोज करता है, उसके कॉज को अपोज करता है। देखो, जो भी करंट प्रोड्यूस हो रहा है, जो भी induced current है उस कॉइल में, उसकी डायरेक्शन इस तरह से होगी कि जिसकी वजह से वो जो करंट प्रोड्यूस हो रहा है, जो उसका कॉज है, उस कॉज को क्या करेगा, वो करंट अपोज करेगा। तो अब इस वाले केस में जो भी आपके पास इंड्यूस्ड हो रहा है करंट, वो किसकी वजह से हो रहा है, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से। तो मींस वो करंट क्या करेगा, करंट की डायरेक्शन इस तरह से होगी कि जो भी आपके पास मैग्नेटिक फ्लक्स जो चेंज हो रहा है उसको क्या करे, वो अपोज करे। देखो यही राइट डाउन किया हमने। देखो लेंज लॉ क्या है, Lenz law state that the direction of induced current in a circuit is such that it opposes the cause which produced it. जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हो रहा है उसे वो क्या करेगा, अपोज करेगा। इस तरह से डायरेक्शन होती है induced current की। अब देखो इसको हमने किस तरह से अंडरस्टैंड करना है। सबसे पहले आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि अगर किसी कॉइल में करंट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है तो वहां क्या बनता है, नॉर्थ पोल। और अगर करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है तो वहां क्या बनता है, साउथ पोल। देखो अगर देखो ये करंट यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, है ना, तो आप इस तरह से याद रखोगे इसको, यहाँ पे, यहाँ पे नॉर्थ पोल बनता है। और अगर करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, क्लॉकवाइज में, तो वहां पे क्या बनता है, साउथ पोल। ये वैसे मैं काफी, आ, पीछे लेक्चर्स में भी आपको अंडरस्टैंड करवा चुकी हूँ, क्लियर है। देखो इस तरह से है, है ना। अगर इस तरह की आपके पास कोई, आ, कॉइल है, अगर करंट कैसे मूव कर रहा है, अगर करंट कर रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो यहाँ साउथ पोल बनता है। और अगर आप इसको यहां से देखोगे, देखो तो यहाँ क्या एंटी क्लॉकवाइज होगा, तो यहाँ नॉर्थ पोल बनेगा।
क्लियर है ये वाली चीज आपको, है ना। तो अब देखो, मान लो अभी आपके पास यहाँ पे कोई कॉयल है, क्लियर है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक मैग्नेट को इसके नियर लेके आ रहे हैं। ये उसका मैग्नेट का नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। जब ये मैग्नेट इस कॉइल के नज़दीक आएगा तो क्या होगा, जो भी इसके साथ मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू है वो क्या होगी, इंक्रीज। देखो पहले यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स था ही नहीं, जैसे ही ये मैग्नेट इसके नज़दीक आएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी, इंक्रीज होगा मैग्नेटिक फ्लक्स। उसकी वजह से क्या होगा, इस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी और करंट फ्लो करना स्टार्ट करेगा। अब उस इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन कैसी कही हमने, वो इस तरह से होनी चाहिए कि जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हो रहा है वो क्या करे, उस कॉज को अपोज करे, उस कॉज को क्या करे, वो अपोज करे। तो अभी देखो यहाँ नॉर्थ पोल इस डायरेक्ट इस, इस तरफ आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बढ़ना चाहिए, यहाँ करंट की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए कि वो इस नॉर्थ पोल को क्या करे, अपोज करे। मीन्स यहाँ पर भी क्या बढ़ना चाहिए, नॉर्थ पोल ही बढ़ना चाहिए, तभी वो क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा। समझ रहे हो बात? देखो जैसे हम इसको यहाँ लेके आए इस मैग्नेट को, तो नॉर्थ पोल क्या आ रहा है, इस कॉइल के नजदीक आ रहा है, ठीक है, उसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है और ईएमएफ इंड्यूस्ड हो गई इसमें। अब जो इसमें करंट प्रोड्यूस होगा वो कैसा होना चाहिए कि वो जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हुआ है, किसकी वजह से हुआ है, बिकॉज नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में आ रहा है इसके नजदीक, ठीक है, उसकी वजह से ही करंट प्रोड्यूस हुआ है इसमें, तो उसको क्या करे, वो अपोज करे। तो इसको कब कैसे, कब, कैसे ये अपोज करेगा, अगर यहाँ पे क्या बनेगा, नॉर्थ पोल, तभी इसको क्या करेगा, रिपेल। ये तो इसकी डायरेक्शन में आ रहा है, पर करंट ऐसा होना चाहिए कि इसको वो अपोज करे। तो करंट की डायरेक्शन वो होगी ताकि ये यहाँ पे क्या बनाए, नॉर्थ पोल बनाए इस डायरेक्शन में। और नॉर्थ पोल कब बनता है, जब करंट कैसे फ्लो करता है, एंटी क्लॉकवाइज में। तो मतलब जैसे ही ये वाला मैग्नेट इधर को आएगा तो जो करंट की डायरेक्शन होगी वो क्या होगी इसमें, इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज, ताकि यहाँ पे क्या बने, नॉर्थ पोल बने। क्लियर हुआ? देखो इसी चीज को हम इस तरह से यहाँ भी एक्सप्लेन करते हैं। ये वाला देखो, यहाँ मैंने थोड़ा सा थ्री डी बनाने की कोशिश की है बिकॉज ये इस तरह से नहीं है कॉइल, ये ऐसे है, ठीक है, इस तरह से है। या अपने जो कॉइल यहाँ पे, यहाँ पे रखी हुई है, ये कॉइल इस तरह से है। अब क्या कह रहे हैं देखो हम, अगर हमने जैसे ही हम इस मैग्नेट को इस कॉइल के नज़दीक लेके आ रहे हैं, ठीक है, जैसे इसको नज़दीक लेके आएंगे तो क्या होगा, इसमें, इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी, इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, है ना, उसकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी और करंट भी इंड्यूस्ड होगा। अब उस करंट की डायरेक्शन कैसी हमने कही, करंट की डायरेक्शन इस तरह से होगी कि वो इसको क्या करे, जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हुआ है उसे वो अपोज करे।
ठीक है, तो अब देखो करंट किसकी वजह से प्रोड्यूस हो रहा है, बिकॉज नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में आ रहा है, तो यहाँ पे इस तरह से करंट फ्लो करना चाहिए कि इस, इस तरफ क्या बने, नॉर्थ पोल बने। इधर नॉर्थ पोल बनेगा तभी तो उसको क्या करेगा, वो रिपेल करेगा। और नॉर्थ पोल कब बनता है, जब करंट कैसे फ्लो करता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो यहाँ पे करंट कैसे फ्लो करेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरफ। ठीक है, यहाँ नॉर्थ पोल बनेगा और ऑफकोर्स फिर यहाँ पे क्या बनेगा, अगर यहाँ नॉर्थ पोल बन रहा है तो यहाँ क्या बनेगा, साउथ पोल। इस तरह से है ये, अगर आप थ्री डी में पिक्चर देखें तो इस तरह से है, यहाँ पे नॉर्थ पोल बनेगा इस डायरेक्शन में। यहाँ पे अगर हम शो करें इसके बैक साइड में तो यहाँ क्या बनेगा, साउथ पोल बनेगा। क्लियर है? इस तरह से हम डायरेक्शन फाइंड आउट करेंगे induced current की। अब वैसे ये वाला केस लो, देखो ये तो अब क्या था, अगर हम इसको मैग्नेट को क्या लेके आ रहे थे, इसके नियर लेके आ रहे थे, ठीक है। अब हम क्या कह रहे हैं, अगर हम इस मैग्नेट को कहाँ लेके जा रहे हैं, देखो अगर इस मैग्नेट को हम मूव इससे दूर लेके जा रहे हैं कॉइल से, तो भी इसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी, और उसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस्ड होती है इसमें, और इसमें करंट भी इंड्यूस्ड होगा। अब उस करंट की डायरेक्शन क्या होगी, अगर हम इस मैग्नेट को क्या लेके जा रहे हैं, इससे दूर लेके जा रहे हैं कॉइल से, तो उस कंडीशन में देखो क्या होगा। अभी क्या हो रहा है, ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, दूर जा रहा है, तो करंट की डायरेक्शन ऐसी होगी कि वो जिसकी वजह से वो करंट फ्लो कर रहा है उसे क्या करे, वो उस कॉज को क्या करे, वो अपोज करे। अब किस वजह से करंट प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि ये मैग्नेट कहाँ जा रहा है, इससे दूर जा रहा है, ठीक है। तो करंट कैसा प्रोड्यूस होना चाहिए इसमें, इस तरह से कि वो क्या करे, इस नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करे, अपोजिट ऐसा होना चाहिए करंट कि वो उसको अपोज करे। अगर ये दूर जा रहा है, देखो आप समझ रहे हो अभी क्या हो रहा है, मैग्नेट दूर जा रहा है, ठीक है, तो दूर जा रहा है तो यहाँ पर क्या बढ़ना चाहिए, यहाँ पे साउथ पोल बढ़ना चाहिए, ताकि वो इस नॉर्थ पोल को क्या कर सके, अट्रैक्ट कर सके। क्लियर हो रहा है? और साउथ पोल कब बनता है, जब करंट कैसे मूव करता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इस वाले केस में यहाँ पे कौन सा करंट फ्लो करेगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। कब, जब हम मैग्नेट को क्या ले जा रहे हैं, इससे दूर लेके जा रहे हैं। देखो जब हम मैग्नेट को दूर लेके जाएँगे तो भी यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी और उसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी और करंट भी प्रोड्यूस होगा, ठीक है। और वो करंट की डायरेक्शन कैसी होगी, जिस वजह से वो करंट प्रोड्यूस हो रहा है, जो उसका कॉज है, उसको वो अपोज करे। तो देखो अभी तो क्या हो रहा है, नॉर्थ पोल इससे दूर जा रहा है, तो अपोज कैसे करेगा, अगर यहाँ पे क्या होगा, साउथ पोल, ये अगर दूर जा रहा है तो इसको क्या करना चाहिए, इसके, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करना, करना पड़ेगा, तभी वो उसको अपोज करेगा, ठीक है। ये दूर जा रहा है और यहाँ क्या बनना चाहिए, साउथ पोल, ताकि इसको अट्रैक्ट करे। और साउथ पोल का बनता है जब करंट क्या होता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो यहाँ पे करंट कैसे बनेगा इस केस में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यहाँ साउथ पोल बनेगा और यहाँ बैक साइड में क्या बनेगा, नॉर्थ पोल बनेगा। क्लियर हो गया? इस तरह से आप जो है फाइंड आउट कर सकते हो direction of a induced current.
देखो आपको सिंपल ये चीज़ याद रखनी है कि अगर जो भी आपके पास induced current है उसकी डायरेक्शन कैसी होनी चाहिए कि जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हुआ है उसे क्या करे, वो अपोज करे। ठीक है, देखो हमने दो केसेस लेके ऐसे करके हमने डिस्कस किया। देखो पहले वाले में क्या था, अगर हम क्या कर रहे हैं मैग्नेट को इसके नज़दीक लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो अब क्या करेंगे, देखो करंट की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए ताकि वो क्या करे, उसे अपोज करे। ये इसके नज़दीक जा रहा है नॉर्थ पोल, तो ये अपोज करेगा, उसका मतलब क्या है, यहाँ पर भी क्या होना चाहिए, नॉर्थ पोल, ताकि वो उसको रिपेल करे। ठीक है, तो वो, वो तब होगा अगर यहाँ नॉर्थ पोल बनेगा, और नॉर्थ पोल कब बनता है, जब करंट कैसे होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और इस वाले केस में क्या कहा हमने, जब हम क्या कर रहे थे, मैग्नेट को दूर लेके जा रहे थे, ठीक है, दूर लेके जा रहे हैं यहाँ पे, तो जो करंट प्रोड्यूस होगा वो कैसा होगा कि वो ये, ये दूर जा रहा है, यहाँ पे ऐसा कुछ बढ़ना चाहिए जो इस नॉर्थ पोल को क्या करे, अट्रैक्ट करे, अपोज करे। और वो कब होगा, अगर यहाँ साउथ पोल बनेगा। और साउथ पोल कब बनता है, जब करंट कैसे होता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। क्लियर है? देखो आज हमने Lenz's law के बारे में अंडरस्टैंड किया, आई थिंक आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.